हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका paper hacker के यूट्यूब चैनल पर। हम कर रहे थे B A first year second semester का हिंदी का प्रैक्टिस सेट आपका, ठीक है। हिंदी का जो सेट है वो हम कंप्लीट कर रहे थे, अब तक आपकी कंप्लीट हो चुकी है चार यूनिट। पांचवी यूनिट जो है आज हम डिस्कस करेंगे, जिस जो क्या है आपकी हिंदी भाषा और कंप्यूटर का विकास क्रम। क्या है? हिंदी भाषा और कंप्यूटर का विकास क्रम, ठीक है। तो हम इस चीज़ को आज डिस्कस करेंगे। तो आपका पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है यहाँ पर, यूनिट नंबर पाँच आपकी ये है, ठीक है, यूनिट पाँच है हमारी ये। और पहला क्वेश्चन कह रहा है कि कंप्यूटर क्या है, कंप्यूटर क्या होता है हमें ये बताना है। क्या मानव मशीन है, इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, पावर मशीन है या हाइड्रोलिक मशीन है, कौन सी मशीन है? तो आप सभी जानते हैं कि जो कंप्यूटर है वो हमारा इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। क्या है? इलेक्ट्रॉनिक मशीन आपका है। क्वेश्चन अगला कह रहा है कि कंप्यूटर की पहली पीढ़ी में जो मुख्य तार्किक पुर्जा का प्रयोग हुआ था वह क्या था? जो कंप्यूटर बना था, जब कंप्यूटर बना था तो जो पहला कंप्यूटर हमारा बनाया गया था वो किस पुर्जे की सहायता से बनाया गया था, ये हमें यहाँ पर बताना है। तो जो पहला कंप्यूटर हमारा बना था वो बना था आपका वैक्यूम ट्यूब की सहायता से। किससे? वैक्यूम ट्यूब की सहायता से आपका पहला कंप्यूटर जो है बनाया गया था। प्रथम पीढ़ी का जिसे कंप्यूटर कहते हैं हम, वो बनाया गया था। अगर वो अब वो पूछ रहा है कि कंप्यूटर की विशेषताएं क्या है। कंप्यूटर में क्या होती है? गति होती है, होती है, स्मरण होता है, मेमोरी होती है, होती है, एक्यूरेसी hundred percent, ninety nine percent, ninety nine point nine percent आप कह सकते हैं। एक्यूरेसी भी क्या होती है उसकी, होती है, ठीक है। तो <clears throat> उपर्युक्त सभी ऑप्शन आपके मीट कर रहे हैं, तो डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कह रहा है कंप्यूटर का वर्गीकरण आधारित है उसके किस पर? विकास पर, क्रियाकलाप पर, सॉफ्टवेयर पर या सभी पर। वर्गीकरण का मतलब प्रथम जनरेशन का, द्वितीय जनरेशन का, तृतीय जनरेशन का जो कंप्यूटर है उसका वर्गीकरण किस आधार पर किया है? उसका किया है विकास पर, सॉफ्टवेयर पर, क्रियाकलाप पर। डी ऑप्शन कह रहा है सभी पर, ठीक है। तो इन सभी चीजों के आधार पर हम कंप्यूटर के जो है वर्गीकरण को करते हैं, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन कह रहा है कंप्यूटर को हम हिंदी में कहते हैं, कंप्यूटर को हिंदी में हम क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? संगणक। क्या कहते हैं कंप्यूटर को हिंदी में? संगणक, ठीक है। बी ऑप्शन आपका यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। कह रहा है कंप्यूटर का पिता कहा जाता है। कंप्यूटर के पिता किसे कहा कहते हैं? कंप्यूटर के पिता कौन कहे जाते हैं? आपके जो चार्ल्स बेबेज हैं, चार्ल्स बेबेज, महत्वपूर्ण क्वेश्चन इसे लगा लेंगे। क्या लगा लेंगे इसे? महत्वपूर्ण क्वेश्चन लगा लेंगे, ठीक है। चार्ल्स बेबेज आपके जो हैं वो कंप्यूटर के पिता कहे जाते हैं। कंप्यूटर के जनक कौन कहे जाते हैं पूछे? चार्ल्स बेबेज, ठीक है। इस चीज को आप ध्यान रखेंगे। कह रहा है फर्स्ट पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रयोग होता है, अभी आपको बताया था, ठीक है। किस क्या प्रयोग होता है? फर्स्ट पीढ़ी का जो कंप्यूटर था उसमें इलेक्ट्रोड बल्ब जो है आपका यूज किए जाते हैं। क्या यूज किए जाते हैं? इलेक्ट्रोड बल्ब आपके यूज किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कंप्यूटर शब्द अंग्रेजी के किस शब्द से बना है? अंग्रेजी के किस शब्द से बना है? तो कंप्यूट जो शब्द है, कंप्यूट शब्द से क्या बना है? कंप्यूटर, ठीक है। तो इस चीज में तो आपको कोई डाउट होगा नहीं, कंप्यूट शब्द से कंप्यूटर, ठीक है। बिल्कुल सिंपल आपका क्वेश्चन जो है हो जाएगा। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। चार्ल्स जो बेबेज के प्रथम मैकेनिकल कंप्यूटर को किस नाम से जाना जाता है? चार्ल्स बेबेज ने जो प्रथम मैकेनिकल कंप्यूटर बनाया था उसे क्या कहते हैं? पॉम टॉप, प्रोफेसर या कैलकुलेटर? तो उसे जो कहते हैं वो कहते हैं कैलकुलेटर। क्या कहते हैं? कैलकुलेटर उसे कहते हैं, ठीक है। व्यक्तिगत रूप से प्रयुक्त होने वाला कंप्यूटर है। व्यक्तिगत रूप से प्रयुक्त होने वाला कंप्यूटर कौन सा है? सबसे पहला क्या मिनी कंप्यूटर है, मेन फ्रेम है, सुपर है या माइक्रो? तो व्यक्तिगत रूप से जो होने वाला प्रयोग होने वाला है वो है माइक्रो कंप्यूटर, ठीक है। माइक्रो कंप्यूटर जो है वो व्यक्तिगत रूप से प्रयुक्त होने वाला पहला कंप्यूटर आपका है। पीसी का पूरा नाम, <clears throat> पीसी की फुल फॉर्म क्या है यहाँ पर? पीसी की जो फुल फॉर्म होती है वो है पर्सनल, पर्सनल कंप्यूटर आपकी, ठीक है। पर्सनल कंप्यूटर आपकी पीसी की फुल फॉर्म हो जाएगी, ठीक है। पी फॉर पर्सनल और सी फॉर कंप्यूटर, ठीक है, पीसी। तो यहाँ पर 11 नंबर क्वेश्चन का आंसर आपका हो जाएगा बी ऑप्शन बिल्कुल सही। कह रहा है बारहवां नंबर, बारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है एनालॉग और डिजिटल कंप्यूटर का सम्मिलित रूप क्या है? तो यहाँ पर बताना है हमें एनालॉग और डिजिटल कंप्यूटर दोनों को मिलाकर क्या कहते हैं, ठीक है। तो एनालॉग कंप्यूटर या डिजिटल ये तो दोनों मिला दिए तो अलग अलग हो हैं, ये तो ये तो कहेंगे नहीं, पॉम कंप्यूटर या हाइब्रिड कंप्यूटर। तो यहाँ पर जब मिलाते हैं हम दोनों को तो क्या कहेंगे उसे? हाइब्रिड कंप्यूटर उसे कहेंगे। सबसे पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर कौन सा था? अबेकस था, मार्क सेकंड था, ऑस्कर आस्केन तथा मार्क फर्स्ट था, या एबीसी, ठीक है। एबीसी जो था सबसे पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर आपका था, ठीक है। तो यहाँ पर तेरह नंबर क्वेश्चन का आंसर कौन सा हो जाएगा? सी ऑप्शन आपका सही आंसर यहाँ से होने वाला है। कह रहा है कि कंप्यूटर एक मशीन है, इसलिए ये मानव की के समान गलती करता है। क्या मानव के समान गलती करता है कंप्यूटर? नहीं करता है। मानव की तरह अधिक कार्य करने से थकता नहीं है। क्या थक जाता है कंप्यूटर? नहीं थकता है, बात सही है इनकी, ठीक है। तो बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कह रहा है कंप्यूटर एक सिस्टम है। कैसा सिस्टम है कंप्यूटर? सही परिणाम द्रुत गति से देता है। <clears throat> द्रुत गति का मतलब बहुत तेजी से, जो हमारी कार्य क्षमता में वृद्धि करता है। कार्य क्षमता में वृद्धि होती है, बिल्कुल सही बात है भाई। उच्च गुणवत्ता प्रदान करता है, सही बात है भाई, उच्च गुणवत्ता भी प्रदान करता है। और उपर्युक्त सभी, यानी कि सारे ऑप्शन सही है क्या? हाँ ठीक है, सारे ऑप्शन आपके यहाँ पर सही हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कंप्यूटर में सीखने की क्षमता है। सीखने की क्षमता है क्या? स्वाभाविक कोई चीज सीख सकता है कंप्यूटर? नहीं सीख सकता। जब तक जो है आप उसमें प्रोग्राम को डालेंगे नहीं तब तक वो खुद से नहीं सीखेगा, ठीक है। तो उसमें क्या है, कंप्यूटर में सीखने की क्षमता नहीं है। अनुप्रयोग के आधार पर निम्न में से कंप्यूटर है, एनालॉग, डिजिटल या हाइब्रिड या उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर आपका आंसर कौन सा सही हो जाएगा? सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है अठारह नंबर, रिफ्रेश की कहा जाता है। रिफ्रेश किससे कहा कर, करते हैं? ठीक है, कंप्यूटर को अगर एक बार में रिफ्रेश करना हो तो आप F5 जो है दबा देंगे, फंक्शन 5 की की, तो जो है वो एक बार में रिफ्रेश हो जाएगा, ठीक है। F5 सबसे ऊपर वाले कॉलम में आपको मिलेगी, तो उसको जो है रो में आपको मिलेगी, उसको F5 को आप दबाएंगे तो कंप्यूटर क्या हुआ, एक बार में रिफ्रेश हो जाएगा। CU का पूरा नाम है, CU किसे कहते हैं? कैलकुलेटर यूनिट, कंप्यूटिंग यूनिट या कंट्रोल यूनिट। तो CU जो कहा जाता है वो कहा जाता है आपका कंट्रोल यूनिट को। किसे कहा जाता है? कंट्रोल यूनिट को CU कहा जाता है, ठीक है। यहाँ पर कह रहा है spelling grammar, spelling grammar check करने की शॉर्टकट की है। स्पेलिंग ग्रामर चेक करने की शॉर्टकट की कौन सी है? ग्रामर में स्पेलिंग चेक करने की शॉर्टकट की आपकी F7। क्या है? F7। वन बाइट बराबर होता है, एक बाइट जो होता है वो किसके बराबर होता है? चार बिट के, छह के, आठ के या दस के? तो वन बाइट बराबर आप याद रखेंगे कि आठ बिट के बराबर होता है, ठीक है, आठ बिट के बराबर होता है। कह रहा है अस्थायी मेमोरी कहा जाता है। अस्थायी मेमोरी कौन सी होती है? प्राइमरी, द्वितीयक, फ्लॉपी या इनमें से कोई नहीं। तो जो प्राइमरी मेमोरी होती है, जिसे क्या बोलते हैं हम, जिसे बोलते हैं हम रेम, ठीक है। प्राइमरी मेमोरी रेम जिसमें आता है, प्राइमरी मेमोरी वो अस्थायी मेमोरी आपकी होती है। और रो, जो रोम होती है, रीड ओनली मेमोरी, वो कौन सी होती है आपकी? स्थायी मेमोरी होती है, ठीक है। तो इस चीज को भी आप ध्यान रखेंगे।
अगला क्वेश्चन कह रहा है इनपुट डिवाइसेस हैं। इनपुट डिवाइसेस कौन सी है? देखो प्रिंटर, प्रिंटर से आउटपुट लेते हैं। जब आप कोई कमांड देते हैं प्रिंट कराने के लिए दिया तो निकल के किससे आएगा? प्रिंटर से, तो आउटपुट हो गया इससे, ठीक है। जिस चीज से हमें कुछ मिले उसे आउटपुट कहेंगे। जिससे हम कंप्यूटर को जो है निर्देश दें, जिसके थ्रू हम कंप्यूटर को निर्देश दे सकते हैं। जैसे कुछ लिखना है कंप्यूटर पर तो कीबोर्ड का इस्तेमाल करोगे आप, निर्देश दे रहे हो कंप्यूटर को, ठीक है। माउस से आपको कुछ क्लिक करना है तो कंप्यूटर से क्या है, आप क्लिक कर रहे हो, ठीक है। मॉनिटर आपको आउटपुट दे रहा है कि यहाँ भी कुछ क्लिक हुआ है। और वैसे ही यहाँ पर जो मॉनिटर है वो भी आपका आउटपुट है। कीबोर्ड के क्या बताया मैंने, कीबोर्ड आपका इनपुट डिवाइस हो जाएगा। कीबोर्ड क्या हो जाएगा, इनपुट डिवाइस यहाँ से <coughs> हो जाएगा। प्लॉटर भी आपका आउटपुट डिवाइस है, ठीक है। कह रहा है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग मूलतः किस क्षेत्र से संबंधित होती है? वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हम किससे करते हैं, किसके लिए करते हैं? सेना के लिए करते हैं क्या, मनोरंजन के लिए करते हैं, संचार के लिए करते हैं, मौसम विज्ञान के लिए? तो आपको पता है हम क्या किसके लिए करते हैं, संचार के लिए, ठीक है, संचार के लिए जो है करते हैं। तो आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। कीबोर्ड में फंक्शन की संख्या कितनी होती है? कितने एफ वाले जो की होते हैं, एफ वाले एफ ट्वेल्व तक होते हैं, यानी कि बारह होते हैं, ठीक है, बारह आपके पाए जाते हैं। तो यहाँ पे पच्चीस में का सी, सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर होने वाला है। क्वेश्चन नंबर अगला कह रहा है निम्नलिखित में से आउटपुट का माध्यम है। आउटपुट का माध्यम क्या है? मैंने अभी बताया था आपको आउटपुट निकालना किससे कहते हैं, ठीक है। तो स्कैनर, स्कैन की कोई चीज आपको तो मॉनिटर पे शो हो रही है, यानी कि आप स्कैनर के थ्रू कमांड दे रहे हैं, उससे निकल के नहीं आया स्कैन, ठीक है, स्कैन निकल के नहीं आता है, स्कैन की ही जाती है चीजें। माउस डॉक्यूमेंट को स्कैन किया जाता है, माउस के थ्रू मैंने बताया था आप क्लिक करोगे तो क्या है, कमांड जाएगी उसमें, ठीक है। तो ये भी क्या हो गया आपका, माउस भी इनपुट हो गया। प्रिंटर आपका क्या हो जाता है, आउटपुट, ठीक है, सॉरी प्रिंटर आउटपुट हो जाता है, ठीक है। तो आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर यहाँ से हो जाएगा। आउटपुट लेना है तो आपको प्रिंटर का यूज करना पड़ेगा, या प्रिंटर आपकी जो है आउटपुट डिवाइस हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कर्सर की मौजूदा स्थिति। कर्सर क्या होता है? जो माउस चलाते हैं हम तो जो डिस्प्ले पर शो होता है कर्सर, उसे बोलते हैं, ठीक है। तो उसकी जो मौजूदा स्थिति के बाईं ओर के एक करेक्टर को डिलीट करने के लिए प्रयुक्त कुंजी है, ठीक है। तो कर्सर की मौजूदा स्थिति के बाईं ओर के एक करेक्टर को डिलीट अगर करना है आपको तो आप बैक स्पेस दबा देंगे। जैसे इसमें कर्सर की बात हो रही है, कर्सर की बात किसमें हो रही है, जैसे हम लिख रहे हैं तो एक वो बार बार ब्लिंक करता है, ठीक है, एक इस टाइप का डंडा बन के आता है, वो बार बार ब्लिंक करता है, उसे कर्सर यहाँ पर बोला गया है, ठीक है। कर्सर की मौजूदा स्थिति के आपके बाईं ओर जो लग, एक अक्षर लिखे होते हैं जैसे एस वाई, और इसके बाद कर्सर शो हो रहा है आपको बार बार, ठीक है। तो इसको जब मिटाना है, इसे डिलीट करना है इस वाले अक्षर को, तो आप बैक स्पेस की एक की होती है, ठीक है, उसको आप दबा देंगे। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, नहीं सो हो पाएगा, चलो कोई बात नहीं। तो इसको आप दबाएंगे बैक स्पेस को तो क्या हो जाएगा, आपका बाईं ओर का अक्षर डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पर 27वें नंबर का क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा आपका, ए ऑप्शन, बैक स्पेस आपका बिल्कुल सही आंसर यहाँ से हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है फ्लॉपी डिस्क क्या है, इनपुट व आउटपुट डिवाइसेस। क्या हो जाएगी, इनपुट और आउटपुट डिवाइस, ठीक है। तो फ्लॉपी डिस्क क्या हो जाती है, इनपुट और आउटपुट डिवाइस हो जाती है, ठीक है। इनपुट और आउटपुट डिवाइस दोनों होती है फ्लॉपी डिस्क, ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये चीज़ हम क्या रखेंगे, ध्यान रखेंगे। कह रहा है स्थायी मेमोरी कहा जाता है, स्थायी जो अस्थायी होती है वो प्राथमिक होती है, तो द्वितीयक कौन सी हो जाएगी, स्थायी हो जाएगी, ठीक है। द्वितीयक आपकी स्थायी हो जाएगी। नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर कौन सा होता है, जो इंकजेट प्रिंटर होते हैं वो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर कहलाते हैं, ठीक है। इस चीज को आप ध्यान रखेंगे। और लेजर और डॉट मैट्रिक्स आपके इम्पैक्ट प्रिंटर कहलाते हैं, ठीक है। इससे भी आपका एक क्वेश्चन बनने की संभावना है, तो इस चीज को भी हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इम्पैक्ट प्रिंटर है, ठीक है। इम्पैक्ट प्रिंटर कौन सा है, एक तो डॉट मैट्रिक्स था और डेजी व्हील प्रिंटर भी कौन सा है, इम्पैक्ट प्रिंटर है, तो दोनों प्रिंटर आपके इम्पैक्ट प्रिंटर यहाँ से हो जाएंगे, ठीक है। एक मेगाबाइट, एक मेगाबाइट, मेगाबाइट को आप क्या बोलते हो, एम बी, क्या बोलते हो आप, मेगाबाइट एम बी। उसमें कितने केबी होते हैं आपके, 1024। एक एम बी में कितने केबी हो गए आपके, 1024 केबी, ठीक है। ये चीज भी आप ध्यान रखना। तो सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मेगाबाइट देख के घबराना नहीं है, ये वही एमबी है जो आप डेली खर्च करते हो, ठीक है। 1024 एमबी जो खर्च करके आप रात को सोते हो ये वही है। तो ये चीज आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है रैंप का पूरा नाम है, रैम का, सॉरी रैम का आपका पूरा नाम अभी मैंने बताया था रैंडम एक्सेस मेमोरी, यानी कि जिसको बहुत जल्दी एक्सेस कर लिया जाए वो वो वाली मेमोरी, ठीक है। तो रैंडम एक्सेस मेमोरी इसकी फुल फॉर्म है, ये चीज़ भी हम ध्यान रखेंगे। मिनी कंप्यूटर को एक साथ प्रयोग कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, कितने व्यक्ति कर सकते हैं, दो, असंख्य, दस या चौंसठ। तो चौंसठ आपका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि मिनी कंप्यूटर को चौंसठ व्यक्ति एक बार में उपयोग कर सकते हैं, ये चीज़ भी हमें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, कह रहा है कि वर्तमान में कंप्यूटर में कौन सी नंबर प्रणाली प्रयुक्त की जाती है, कौन सी नंबर प्रणाली प्रयुक्त की जाती है, ऑक्टल, दशमलव, बाइनरी, हेक्साडेसिमल, ठीक है। तो इनमें से जो सही आंसर हो जाएगा कौन सी होती है अभी, बाइनरी नंबर, ठीक है, प्रयुक्त किए जाते हैं, जीरो एक जिसमें होता है, ठीक है। तो बाइनरी नंबर आपके प्रयुक्त किए जाते हैं अभी। निम्न में से निर्गत युक्ति है आउटपुट डिवाइस, निर्गत का मतलब आउटपुट डिवाइसेस, ठीक है। अभी मैंने बताया था मॉनिटर आपका क्या होता है, भाई मॉनिटर पे आप चीजें देख रहे हो जिससे आपको कुछ मिल रहा है कंप्यूटर के थ्रू, वो आउटपुट डिवाइस है। जिससे आप कंप्यूटर को निर्देश दे रहे हो वो इनपुट डिवाइस है। जैसे कुंजी पटल यानी कि कीबोर्ड, कुंजी पटल मतलब कीबोर्ड, कीबोर्ड से टाइप करते हैं, इनपुट दे रहे हैं। लाइट पेन है, लिखेंगे, ठीक है, तो क्या देंगे, इनपुट देंगे। टच स्क्रीन है, टच स्क्रीन है, जब स्क्रीन टच देते हो तो इनपुट जाता है, ठीक है, और शो कहाँ होता है, मॉनिटर पे, तो मॉनिटर क्या हो रहा है आपका, आउटपुट डिवाइस हो जाता है। कंप्यूटर का मस्तिष्क किसे कहते हैं, ये क्वेश्चन आप बताइए कि कीबोर्ड को कहते हैं, प्रिंटर को, मॉनिटर को या सीपीयू को। आप सभी को पता होगा कि कंप्यूटर का मस्तिष्क जो कहलाता है वो कहलाता है सीपीयू, ठीक है, सीपीयू आपका कंप्यूटर का मस्तिष्क कहलाता है। कंप्यूटर के कल पुर्जों को क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, हार्डवेयर, ठीक है, और जो अंदर प्रोग्रामिंग चलती है, ठीक है, जिसे हम टच नहीं कर सकते उसे कहते हैं सॉफ्टवेयर, ठीक। सॉफ्टवेयर किसे कहते हैं, जिसे हम टच नहीं कर सकते और जिसे टच कर सकते हैं कंप्यूटर के पार्ट्स को, वो आपके हार्डवेयर, ठीक है, ये चीज़ भी आप ध्यान रखना। कंप्यूटर में जैसे आप टच कर रहे हो, बहुत हार्ड होता है कंप्यूटर, ठीक है, तो ऐसे याद कर सकते हो कि हार्डवेयर टच करेंगे तो हार्ड होता है वो, तो इस चीज़ से हम रिलेट कर सकते हैं। कंप्यूटर में प्रयोग होने वाली आईसी चिप किससे बनी होती है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ये सिलिकॉन से बनी होती है, ठीक है। और सिलिकॉन वैली किसे कहा जाता है भारत का, ये आप कमेंट बॉक्स में बताना। अगला क्वेश्चन कह रहा है, कह रहा है माइक्रोसॉफ्ट विंडोज ग्राफिक्स पर आधारित एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, graphical user interface operating system है, ठीक है, या उपयुक्त में से दोनों है या कोई नहीं है। तो हमें बताना है, मैं जो माइक्रोसॉफ्ट विंडोज होती हैं वो क्या होती हैं, graphical user interface interface out operating system, ठीक है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कह रहा है कंप्यूटर स्क्रीन के बैकग्राउंड को इस नाम से जाना जाता है, क्या कहते हैं बैकग्राउंड जो शो होता है कंप्यूटर स्क्रीन का बैकग्राउंड, ठीक है, उसे हम कहते हैं विंडो। क्या कहते हैं, विंडो हम उसे कहते हैं, ठीक है, विंडो हम उसे कहते हैं। कह रहा है एम एक्स एक्सेल है, एम एक्स एक्सेल क्या होता है, वर्ड प्रोसेसर प्रोसेसर होता है, स्प्रेडशीट प्रोग्राम होता है, एनिमेशन प्रोग्राम होता है या सभी। तो जो एम एस एक्सेल है उसके थ्रू हम क्या बता बनाते हैं, स्प्रेडशीट का जो सारा काम होता है वो एम एक्स एक्सेल के थ्रू होता है, ठीक है। जो सीट्स बनती हैं, टेबल बनती हैं, वो सभी एम एक्स एक्सेल में बनती हैं। तो हमारा जो सही आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर यहाँ से हो जाएगा। ऑपरेटिंग सिस्टम जिसमें जी यू आई तथा सी यू आई दोनों गुण विद्यमान रहते हैं उसे क्या कहते हैं, विंडो, ठीक है, उसे क्या कहते हैं, विंडो कहते हैं उसे। तो ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर यहाँ से हो जाएगा, ठीक है, ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर यहाँ से हो जाएगा। ऑपरेटिंग सिस्टम का भाग नहीं है, क्या नहीं है ऑपरेटिंग सिस्टम का भाग, लिंकर, बूटिंग लोडर, BIOS या सुपरवाइजर, ठीक है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम का जो भाग नहीं है वो है सुपरवाइजर, ठीक है, बाकी सारे ऑप्शन आपके सही हैं।
अगला क्वेश्चन कह रहा है ऑपरेटिंग सिस्टम का मुख्य उद्देश्य है। ऑपरेटिंग सिस्टम का जो मुख्य उद्देश्य होता है वो क्या होता है? अनुभाषक, निर्वाचक संग्रहित करना या कंप्यूटर के उपयोग को सरल बनाना। तो यहाँ पर सही ऑप्शन आपका हो जाएगा ऑपरेटिंग सिस्टम का मतलब है कंप्यूटर के उपयोग को सही सरल बनाना। लाइनेक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। लाइनेक्स कैसा ऑपरेटिंग सिस्टम है? मल्टी यूजर और मल्टीटास्किंग। मल्टी यूजर का मतलब एक बार में कई लोग उस पर काम कर सकते हैं, और मल्टीटास्किंग का मतलब होता है कि एक बार में वो कई काम कर सकता है, ठीक है। तो आप दोनों चीजें समझ गए होंगे। तो लाइनेक्स आपका जो है एक मल्टी यूजर और मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम है। क्वेश्चन कह रहा है कि कंप्यूटर स्क्रीन की बैकग्राउंड को किस नाम से जाना जाता है? कंप्यूटर स्क्रीन की जो बैकग्राउंड होती है विंडो डेस्कटॉप, ठीक है, डेस्कटॉप भी उसे डेस्कटॉप टॉप भी उसे बोलते हैं, ठीक है, डेस्क डेस्कटॉप भी उसे बोलते हैं। निर्देशों का समूह कहलाता है। निर्देशों का जो समूह होता है, सारे निर्देशों का समूह को ही क्या बोलते हैं? प्रोग्राम बोलते हैं। जो प्रोग्राम बोलते हैं, प्रोग्रामिंग सीखना, तो वो क्या होती है? निर्देशों के समूह। नेक्स्ट कह रहा है माई डॉक्यूमेंट्स को क्या कहते हैं? माई डॉक्यूमेंट्स मतलब पर्सनल फोल्डर, ठीक है, माई डॉक्यूमेंट्स मतलब पर्सनल फोल्डर। पिक्चर्स और डॉक्यूमेंट की जानकारी लेते हैं। पिक्चर्स और डॉक्यूमेंट किसमें होते हैं? आप सीधे चले जाएं माई डॉक्यूमेंट में, तो वहां पर आपको क्या मिलेंगे? पिक्चर और डॉक्यूमेंट मिलेंगे। कह रहा है ब्रीफ केस की भांति बंद किया जा सकता है किसे? लैपटॉप को, ठीक है, वो जो फोल्ड किया जाता है उसी को कह रहा है कि ये ब्रीफ केस की भांति बंद किया जा सकता है। किस नेटवर्क प्रणाली का प्रसार क्षेत्र सबसे कम होता है? तो लेन, लेन मतलब लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है, लोकल एरिया का मतलब ये बहुत ही कम क्षेत्र में जो होता है, ठीक है, इसका प्रसार होता है। तो लैन का मतलब लोकल एरिया और आपका डब्ल्यू ए एन ये होता है वाइड एरिया नेटवर्क, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा क्षेत्र इसका विस्तार होता है। तो लैन कम क्षेत्र में और वैन बोल सकते हैं ये अधिक क्षेत्र के लिए यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है जो कंप्यूटर नेटवर्क में केंद्र में कार्य करता है उसे क्या कहते हैं? ठीक है, जो केंद्र में यानी कि कई कंप्यूटर का एक समूह है, उसका एक मेन कंप्यूटर है, उसे क्या बोलेंगे? सर्वर। क्या बोलेंगे उसे? सर्वर कंप्यूटर, ठीक है, उसे सर्वर कंप्यूटर बोलते हैं। तो कंप्यूटर का अर्थ क्या है? कंप्यूट का अर्थ, अब कंप्यूटर का अर्थ होता है गणना करना, ठीक है, जिससे कंप्यूटर बनाए कंप्यूट, उसका अर्थ होता है आपका गणना करना, ठीक है। कह रहा है चीन में किसका विकास हुआ था? तो सबसे पहले जो अबेकस होता है, अबेकस का विकास आपका चीन में हुआ था। अबेकस क्या होता है? अबेकस एक इस प्रकार की संरचना होती है।
इसमें प्रत्येक में आपकी ऐसे करके गोले बने हुए होते थे, ठीक है। अबेकस में इस प्रकार से गोले हुए बन, बने हुए होते हैं। ये किसके काम में आता है? ये जोड़ घटा गुणा भाग के करने के काम में आता है, ठीक है। जोड़ घटा गुणा भाग यानी कि गणितीय जो है चीजों को करने के काम में आता है। कह रहा है जॉन नेपियर निवासी थे, कहाँ के थे? ब्रिटेन के, अमेरिका के, जर्मनी के या स्कॉटलैंड के। डी ऑप्शन हमारा यहाँ से सही हो जाएगा। लॉगरिथम पद्धति का विकास किया है किसने किया है? जॉन नेपियर ने। लॉगरिथम जो लॉगरिथम जो पद्धति है उसका जैन जॉन नेपियर ने विकास किया है, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक बल्ब का आविष्कार किसने किया था? ली डी फॉरेस्ट। किसने? ली डी फॉरेस्ट। यहाँ पर आप इस चीज को भी ध्यान रखेंगे। जो जॉन मैकाले किस विश्वविद्यालय से संबंधित थे? जॉन मैकाले किस विश्वविद्यालय से थे? वो थे पेंसिल्वेनिया विश्वविद्यालय। कौन से से? पेंसिल्वेनिया विश्वविद्यालय से संबंधित थे। 1942-1955 का कालखंड कंप्यूटर की किस पीढ़ी से संबंधित है? कौन सी पीढ़ी से संबंधित है आपका? द्वितीय, पंचम, तृतीय या प्रथम? तो डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर यहाँ से हो जाएगा। तृतीय पीढ़ी के कंप्यूटर का कालखंड कौन सा है? तृतीय पीढ़ी जो होती वो थी चौसठ से पिचहत्तर तक, ठीक है। प्रकाश के क्वांटम सिद्धांत पर आधारित है। प्रकाश के क्वांटम सिद्धांत पर कौन आधारित है? Quantum computer. किसके सिद्धांत पर? प्रकाश के क्वांटम सिद्धांत पर। एनालॉग और डिजिटल कंप्यूटर का सम्मिलित रूप क्या कहलाता है? अभी मैंने बताया था हाइब्रिड या संकरित कंप्यूटर। लैपटॉप का विकास किसने किया था? लैपटॉप का विकास किसने किया था? मैकाले ने, पास्कल ने, नेपियर ने या एडम ऑसबॉर्न ने? तो एडम ऑसबॉर्न ने लैपटॉप का विकास किया था। लैपटॉप का आविष्कार हुआ था, कब हुआ था? 1981 में, ठीक है, 1981 में लैपटॉप का विकास हुआ था। सेगा 220, ठीक है, इसका आविष्कार किया है इसरो ने। किसने किया है? सेगा 220 का आविष्कार इसरो ने किया है। टाटा समूह द्वारा तैयार किया गया कंप्यूटर कौन सा है? सागा, सेगा किसने किया है? आपका इसरो ने, ठीक है। तो ए का किसने किया है? ए का, ए का आपका किया है टाटा ने, ठीक है, ए का किया है आपका टाटा ने। अर्धचालक स्मृति किसे कहते हैं? अर्धचालक स्मृति होती है प्राथमिक स्मृति, ठीक है। प्राथमिक स्मृति कौन सी होती है? जो अस्थायी स्मृति होती है उसे ही क्या कहते हैं? अर्धचालक स्मृति भी कहते हैं। ये चीज भी हम ध्यान रखेंगे। यूएसबी पोर्ट पर संचालित किया जा सकता है किसे? पेन ड्राइव को, ठीक है। पेन ड्राइव जो होती है पेन ड्राइव जो आपकी होती है उस पर, उसको किस पर संचालित किया जाता है? यूएसबी पोर्ट पर, ठीक है। यूएसबी पोर्ट पर किसे संचालित किया जाता है? पेन ड्राइव को। अब आप कहेंगे यूएसबी पोर्ट क्या होता है और पेन ड्राइव क्या होती है, ठीक है। तो जो आपने देखे होंगे खांचे बने होते हैं कंप्यूटर में, जिसमें पेन ड्राइव लगाने के काम में आता है, या आप कभी कभी उसमें चार्जर भी लगा देते हैं, ठीक है। वही होता है यूएसबी पोर्ट, और उसमें पेन ड्राइव लगा देते हैं, ठीक है। पेन ड्राइव एक इतनी छोटी सी एक डिवाइस होती है जिसमें आप डेटा को स्टोर कर सकते हैं। आपकी वो होती है रोम कहते हैं उसे, ठीक है। रोम टाइप की मेमोरी होती है, यानी कि रीड ओनली मेमोरी वो होती है। तो डी ये क्या रहा है, डी डी बी का प्रारंभ हुआ था उन्नीस सौ सतानवे में। किस किस में? सतानवे में, उन्नीस सौ सत्तानवे में, ठीक है। एक किलोबाइट में कितनी स्मृति खंड होते हैं? सब में कितने होते हैं? लगभग एक हज़ार चौबीस ही आपके होते हैं, ठीक है। तो एक हज़ार चौबीस का इससे बहुत गहरा नाता है, ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। एक हज़ार चौबीस का इससे बहुत गहरा नाता है, इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। कहाँ गया? एक हज़ार चौबीस, ठीक है, एक हज़ार चौबीस यहाँ से सही आंसर हो जाएगा। कंप्यूटर का गुण है, कौन सा गुण है? व्यक्तिनिष्ठता, आलस करता है कंप्यूटर क्या, भावनात्मक है? नहीं, पूर्ण शुद्धता, ठीक है, फुल एक्यूरेसी। तो यहाँ पर डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बेहतर तीव्र तथ्यों के सब समूह या कच्ची सूचना को क्या कहते हैं? सूचना जो कंप्यूटर में होती है उसे क्या कहते हैं? डेटा उसे कहते हैं, ठीक है। उसे क्या कहते हैं? डेटा। उसे क्या कहते हैं? डेटा उसे कहते हैं, ठीक है, उसे डेटा कहते हैं। मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम में हिंदी का प्रवेश हुआ था, कब हुआ था? दो हज़ार पाँच के बाद में हुआ था, ठीक है। इस चीज को भी आप ध्यान रखेंगे। हिंदी टंकण के लिए कौन सी कीबोर्ड प्रयोग किया जाता है? क्या कौन सी की जाती है? देखो ऑफ स्क्रीन, इन स्क्रीन, ठीक है, in script, on on screen keyboard, ठीक है, ऑन स्क्रीन और इन स्क्रिप्ट कीबोर्ड। तो इस चीज को आप ध्यान रखेंगे, या आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर यहाँ से हो जाएगा। कह रहा है किस इमेज में से टेक्स्ट को पहचान कर उसे संपादन योग्य टेक्स्ट में बदलने की तकनीक कहते हैं। किसी जो है इमेज को आपने क्या किया, स्कैन किया और उसमें टेक्स्ट में बन के आ गई वो। मान लो कोई आपने मोबाइल नंबर लिखा हुआ है कहीं, ठीक है, या कोई पूरा आ, कोई पेज है आपका, कोई पेज आप स्कैन कर रहे हैं, उसका ओसीआर कर रहे हैं, तो वो टेक्स्ट में लिख के आ जाए, यानी कि अक्षरों में लिख के आ जाए, उस पर फोटो ना रहे, वो फोटो से हटके, तो उसे क्या बोलते हैं, ओसीआर।
ठीक है, मान लो आपने इसका फोटो लिया और उसका ओसीआर किया तो आपके पास डेटा लिख के आ जाएगा, उसे आप कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। फोटो से आप इसे कॉपी पेस्ट नहीं कर सकते। तो इस चीज़ को क्या कहते हैं? ओसीआर। मशीन अनुवाद के लिए सेवाएं हैं। <clears throat> मशीन अनुवाद के लिए सेवाएं हैं मंत्र राजभाषा, गूगल ट्रांसलेट, बिंग ट्रांसलेटर या सभी। तो डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर यहाँ से हो जाएगा। कृतिदेव चाणक्य आदि फॉन्ट टंकित हिंदी सामग्री को बदलते हैं, किसमें? यूनिकोड में, वॉक में, पाठ में या डेटा में। तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन आपका यूनिकोड। ठीक है, यूनिकोड के आगमन के बाद किसकी संख्या में वृद्धि हुई है? किसकी संख्या में वृद्धि हुई है? हिंदी वेबसाइटों की। किसकी? हिंदी वेबसाइटों की संख्या में वृद्धि हुई है यूनिकोड के आने के बाद। ठीक है, इस चीज को भी आप ध्यान रखेंगे, क्वेश्चन महत्वपूर्ण है ये। ब्लॉगर तथा वर्डप्रेस के ब्लॉग किसके लिए उपयुक्त हैं? किसके लिए उपयुक्त हैं? ब्लॉगर और वर्डप्रेस के ब्लॉग हिंदी के लिए। ठीक है, इस चीज को आप ध्यान रखेंगे। हिंदी कंप्यूटिंग के क्षेत्र में हिंदी का भविष्य क्या है? क्या भविष्य है? उज्जवल भविष्य। हिंदी कंप्यूटर के क्षेत्र में हिंदी का भविष्य कैसा है? उज्जवल। ठीक है, क्वेश्चन नंबर कह रहा है कि कंप्यूटर की दुनिया में हिंदी का प्रवेश कब हुआ था? नब्बे के दशक में आपका हिंदी का प्रवेश किस में हुआ था? कंप्यूटर की दुनिया में हुआ था। भारत का पहला कंप्यूटर भी आप ध्यान रखेंगे, परम एट हंड्रेड एट थाउजेंड, ये चीज बहुत महत्वपूर्ण आपकी हो जाती है यहाँ पे। यूनिकोड का पहला संस्करण वन डॉट जीरो डॉट जीरो कब जारी किया गया? कब जारी किया गया? अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे में। ठीक है, अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे में। अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है हिंदी विकीपीडिया का आगमन कब हुआ था? हिंदी में जो विकीपीडिया वो लॉन्च हुई है जो अभी दो हज़ार तेरह में आपकी लॉन्च हुई है। ठीक है, इक्कीसवीं शताब्दी में आपकी लॉन्च हुई है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है गूगल स्क्रिप्ट कन्वर्ट कन्वर्टर की आधिकारिक घोषणा हुई थी, कब हुई थी भैया? उनतीस अप्रैल दो हज़ार दस को हुई थी। ठीक है, गूगल स्क्रिप्ट कन्वर्टर, किसकी? स्क्रिप्ट को कन्वर्ट करने वाले की गूगल की जो है आधिकारिक घोषणा हुई थी दो हज़ार दस में। पीसी डॉस के हिंदी संस्करण का विमोचन कब किया गया? पीसी डॉस के चौदह सितंबर उन्नीस सौ छियानवे को। ठीक है, कंप्यूटर का मस्तिष्क किसे कहते हैं? अभी बताया था, सीपीयू को कहा जाता है। कंप्यूटर का सारा डाटा कहाँ होता है? आपका मेमोरी में स्टोर किया जाता है। कंप्यूटर का सारा डाटा मेमोरी में, कौन सी वाली मेमोरी में? रीड ओनली मेमोरी में है। ठीक है, रोम में आपका स्टोर होता है। भारत में कंप्यूटर युग की शुरुआत कब हुई थी? भारत में आया था उन्नीस सौ बावन में। ठीक है, ये चीज़ भी आप ध्यान रखेंगे, ये चीज़, ये कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ठीक है, इन चीज़ों को ध्यान रखेंगे। अब कह रहा है।
कह रहा है भारत का पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर HEC2M कहाँ स्थापित किया गया है? कहाँ स्थापित किया है भारत का पहला कंप्यूटर? कोलकाता में आपका स्थापित इलेक्ट्रॉनिक, ठीक है, ये चीज आप ध्यान रखना कि इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है वो कौन सा है, कोलकाता में स्थापित किया गया है, ठीक है। भारत द्वारा विकसित किया गया पहला कंप्यूटर था, भारत द्वारा विकसित किया गया पहला कंप्यूटर कौन सा था? भारत के द्वारा जो कंप्यूटर विकसित किया गया था वो है ISIJUA, ठीक है, ये चीज भी आप ध्यान रखेंगे। कह रहा है प्रगतिशील संगणक विकास केंद्र स्थित है, ये कहाँ पर है? आपका पूना में ये स्थित है, ठीक है, इस चीज को भी आप ध्यान रखेंगे। तो आपकी यूनिट नंबर जो पाँच थी वो कंप्लीट हो चुकी है, छः सात आठ यूनिट आपकी बची हैं, ठीक है, तो वो भी हम आपको कंप्लीट कराएंगे इसी प्लेलिस्ट में। तो तब तक के लिए धन्यवाद।